Hello everyone, TikLES ACADEMY YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में SIMPLE LIFTING MACHINE ये यूनिट को हम आगे बढ़ाएंगे और आज हम इसका प्रॉब्लम नंबर 30 सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन क्या रहेगा उसके लिए? क्वेश्चन रहेगा A screw jack lifts a load of 30 kilonewton with an effort of 400 newton at the end of the handle of 60 centimeter. If the pitch of the screw is 15 mm, calculate the V R, M A and the efficiency of the machine. तो देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, ये प्रॉब्लम हमें सॉल्व करना है और ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए हम वही फार्मूलेस का यूज करेंगे जो हमने SIMPLE LIFTING MACHINE के फर्स्ट लेक्चर और ट्वेंटी नाइन्थ लेक्चर में बताए थे। तो अगर आपने वो लेक्चर्स नहीं स्टडी किए हैं तो आप यहां से स्टडी कर लीजिएगा, उसमें आपको SIMPLE LIFTING MACHINE unit में यूज होने वाले सभी फार्मूलेज मिल जाएंगे। वो फार्मूलेज अगर आपको पता है तो आप कोई भी प्रॉब्लम काफी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। वो दोनों वीडियोज का लिंक हमने आज के वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। तो चलो हम सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ेंगे। क्वेश्चन में क्या डाटा दिया है वो हम पहले लिख लेंगे as a given data, then after इसका सॉल्यूशन बनाएंगे। क्वेश्चन हमने आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से वो देख सकते हैं। तो चलो सबसे पहले लिखेंगे गिवन डाटा। कोई भी SIMPLE LIFTING MACHINE का प्रॉब्लम सॉल्व करते समय आपको गिवन डाटा लिखना कंपलसरी है। तो क्वेश्चन में पढ़ेंगे, क्वेश्चन में लिखा है SCREW JACK। देखो यहां सबसे पहले तो मशीन का टाइप दिया है। हमेशा ध्यान में रखो, SIMPLE LIFTING MACHINE का जब कभी भी आप कोई प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो कभी कोई प्रॉब्लम में मशीन का टाइप दिया होता है तो कभी कोई प्रॉब्लम में मशीन का टाइप नहीं दिया होता है। ठीक है, इसके पहले नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स हमने सॉल्व किए थे जिसमें मशीन का कोई टाइप नहीं दिया था, वो कैसे सॉल्व करना वो आपको वहां से मिल जाएगा। लेकिन यहां पे देखो मशीन का टाइप दिया है, मशीन का टाइप क्या दिया है, SCREW JACK। तो ये हमें यहां सबसे पहले मशीन का टाइप गिवन डाटा में लिखना है। ठीक है, तो ये हम यहां लिख लेंगे मशीन का टाइप SCREW JACK। ठीक है, और अब क्वेश्चन में आगे पढ़ेंगे। आगे लिखा है lifts a load of 30 kilonewton. ये जो मशीन है ये कितना लोड लिफ्ट कर रहा है, तो 30 किलोन्यूटन। तो लोड दिया है, इसका मतलब डब्ल्यू दिया है, तो ये हम यहां लिख लेंगे 30 किलोन्यूटन। ये किलोन्यूटन में है तो इसको न्यूटन में कन्वर्ट करो तो ये हो जाएगा 30 किलो यानी होता है 1000, तो ये हो जाएगा 30,000 न्यूटन, इस तरह से। ओके, क्वेश्चन को आगे पढ़ेंगे। आगे लिखा है with an effort of 400 newton. Effort दिया है, एफर्ट को पी से शो किया जाता है और वो दिया है 400 न्यूटन। ठीक है, ओके, क्वेश्चन में आगे पढ़ेंगे। आगे लिखा है at the end of the handle of 60 centimetre. देखो यहाँ पे लेंथ ऑफ हैंडल दिया है, लेंथ ऑफ हैंडल को कैपिटल एल से शो करते हैं, तो ये हम यहां लिख लेंगे कैपिटल एल कितना दिया है, length of handle that is 60 centimetre. ये सेंटीमीटर में है, आप इसको मिलीमीटर में कन्वर्ट कर लो। ठीक है, तो मिलीमीटर में कन्वर्ट करना काफी आसान है, ये हो जाएगा 600 mm। ठीक है, तो ये हम यहां लिख लेंगे that is MM में कन्वर्ट करने के बाद 600 mm। ओके, ये हमने length of handle capital L लिख लिए। क्वेश्चन में आगे पढ़ेंगे, if the pitch of the screw, pitch of the screw को पी से शो करते हैं तो ये कितना दिया है, That is pitch of the screw is that is 15 mm। देखो ये भी mm में दिया है, ओके, ये सेंटीमीटर में अगर होता तो हमने इसको mm में कन्वर्ट किए होते। चलो ये mm में दिया है, क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे। Calculate V R, M A and the efficiency of the machine. V R यानी वेलोसिटी रेशियो फाइंड आउट करना है, ओके, M A यानी mechanical advantage फाइंड आउट करना है, ओके, और लास्ट में एफिशिएंसी फाइंड आउट करने के लिए कहा है परसेंटेज एफिशिएंसी, तो ये हमें फाइंड आउट करना है। तो फाइनली क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये पूरा गिवन डाटा यहाँ पे हमने लिख लिया है और अब चलो हम इसको सॉल्व करेंगे। लेकिन सॉल्व करते समय सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट है मशीन का टाइप। कौन से टाइप का मशीन है ये आपको पहचानना होता है, ये क्वेश्चन में दिया होता है। तो देखो यहाँ पे मशीन का टाइप दिया है SCREW JACK. तो अगर ये मशीन SCREW JACK है तो SCREW JACK machine किस तरह से होता है, देखो मशीन का डायग्राम आपको दिखाई दे रहा है, ये है SCREW JACK machine. और अगर ये SCREW JACK machine में V R का फार्मूला अगर आप चेक करेंगे, V R यानी वेलोसिटी रेशियो, तो देखिए वेलोसिटी रेशियो का फार्मूला हमने नीचे लिखा है। ये फार्मूले का हमें यूज करना है वेलोसिटी रेशियो फाइंड आउट करने के लिए। क्या है formula, 2 pi L by P. Capital L जो आपको दिख रहा है, L is the length of handle and P is the pitch of the screw. तो ये फार्मूले का हम यूज करेंगे। और पाई जो है वो पाई का सिंबल कैलकुलेटर में अवेलेबल होता है, आप डायरेक्टली वो सिंबल का यूज करो। पाई का वैल्यू पुट करने के बजाय सिंबल यूज करना ज्यादा बेटर होता है, ठीक है। तो ये हम फार्मूले का यूज करेंगे। तो चलो अब हम यहां सॉल्व करते हैं। सबसे पहले क्या फाइंड आउट करेंगे, V R that is velocity ratio. तो हम ये यहां पे लिख लेंगे, आ, we know that, इस तरह से हमें यहां पे मेंशन करना पड़ेगा, we know that in a SCREW JACK machine, in a SCREW JACK machine, ठीक है, वेलोसिटी रेशियो का फार्मूला क्या था, तो वेलोसिटी रेशियो का फार्मूला था 2 पाई एल बाई पी। ये फार्मूला हमें सबसे पहले SCREW JACK machine का पहले मेंशन करना है, then after इसमें अब वैल्यूज पुटअप करना है। तो चलो अब हम इसमें वैल्यूज पुटअप करते हैं। तो ये हम यहां लिख लेंगे 2 pi L is the length of handle, तो वो दिया है, वो मिलीमीटर में दिया है, आ, आ, सॉरी ये पहले सेंटीमीटर में दिया था, हमने उसको मिलीमीटर में कन्वर्ट किया है, तो हमें यहाँ मिलीमीटर में ही लिखना है। और पिच ऑफ the screw ये भी हम मिलीमीटर में लिखेंगे, तो ये हम यहाँ लिखेंगे 2 pi into six hundred divided by fifteen, ठीक है, इस तरह से। और अब आप ये कैल्सी में पुट करो, तो जैसा हमने कहा था कैल्सी में पुट करते समय पाई का सिंबल यहाँ पे अवेलेबल होता है। देखो यहाँ नीचे पाई का सिंबल होता है, आपके कैलकुलेटर में आपको वो ढूंढना है कि पाई का सिंबल कहाँ है, आपको उसको स्क्रीन के ऊपर ले आना है और आपको कैलकुलेशन करना है। तो इसका आंसर आएगा, हमने इसको सॉल्व करके रखा है, तो ये आएगा 251.327, ऐसा आएगा, that is 251.327। ये हमें क्या मिला है, ये हमें V R that is velocity ratio मिल चुका है। इसका मतलब क्वेश्चन में जो फाइंड आउट करने के लिए कहा था उसमें पहला बीट हमने सॉल्व कर लिए वेलोसिटी रेशियो, और अब सेकंड बीट क्या फाइंड आउट करना है, M A. M A यानी mechanical advantage. तो चलो एम ए यहां पे फाइंड आउट करेंगे। तो, uh, we have We have M A का फार्मूला क्या है? mechanical advantage का स्टैंडर्ड फार्मूला होता है, कोई भी टाइप का मशीन हो W बाई पी ये उसका स्टैंडर्ड फार्मूला है। मशीन का टाइप कुछ भी हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो W और P यहाँ पे जहां तक दिया हुआ है, देखो W is the load, P is the effort, ये हम यहाँ लिख लेंगे। तो ये हम यहाँ लिख लेंगे 30,000 न्यूटन में आपको लिखना है और P 400। और अब बस इसको सॉल्व करो तो इसका आंसर आएगा 75। तो ये हम यहाँ लिख लेंगे 75। ये हमें क्या मिला है? ये हमें M A that is mechanical advantage मिल चुका है। लेकिन प्रॉब्लम कंप्लीट नहीं हुआ। देखो हमने वी आर और M A find out कर लिए, अब हमें क्या फाइंड आउट करना है? एफिशिएंसी। एफिशिएंसी फाइंड आउट करने का स्टैंडर्ड फार्मूला होता है, ये हम यहां लिख लेंगे। नाउ एफिशिएंसी, नाउ एफिशिएंसी। तो एफिशिएंसी फाइंड आउट करने का standard formula that is percentage N equals to M A by V R into hundred. ये फार्मूले का आपको यूज करना है, चाहे, चाहे कोई भी टाइप का मशीन हो, आप आसानी से एफिशिएंसी निकाल सकते हैं। तो चलो एम ए यहाँ पे हम लिख लेंगे जो कि है 75, वी आर हमने फाइंड आउट किया है 251.327, ठीक है, 251.327 इंटू हंड्रेड कर लो और अब आप इसको कैलकुलेटर में सॉल्व करो। तो ये हमने सॉल्व करके रखा है, इसका आंसर आएगा 29.84। तो ये हम यहां लिख लेंगे 29.84। ये परसेंटेज है तो इसको परसेंटेज सिंबल आपको शो करना जरूरी है। तो ये हमने परसेंटेज एफिशिएंसी निकाल लिए। इसका मतलब ये है क्वेश्चन में जो थर्ड बिट फाइंड आउट करने के लिए कहा था वो भी हमने फाइंड आउट कर लिए, एफिशिएंसी यहां पे मिल चुका है। इसका मतलब ये है कि प्रॉब्लम यहीं पे कंप्लीट हो गया। उम्मीद करते हैं कि ये प्रॉब्लम आपको समझ में आया होगा। ये प्रॉब्लम आपको अपनी प्रैक्टिस बुक में जरूर सॉल्व करके देखना चाहिए। इस टाइप के प्रॉब्लम जब भी आप सॉल्व करते हैं तो आपको सबसे पहले मशीन का टाइप देखना है, मशीन के टाइप के अकॉर्डिंग वीआर का फार्मूला अप्लाई करना है और प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। ये था SIMPLE LIFTING MACHINE ये यूनिट का प्रॉब्लम नंबर 30। इसके पहले जो हमने इसके 29 प्रॉब्लम्स लिए थे वो भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए और इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे ताकि इसकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.